नमस्कार दोस्तों, welcome to all of you PSC Adda. मैं भूपेंद्र सिंह चंद्रावत आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं बौद्धिक संपदा अधिकार क्या होता है, यानी कि आपने कॉपीराइट के बारे में सुना होगा बहुत सी बार, तो यहाँ पर हम इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, यानी कि Intellectual Property Rights. इसके अलावा ट्रिप्स और ट्रिम्स जो दो संधियां है डब्ल्यूटीओ की, जो इंटरनेशनल लेवल पर काम करती है कॉपीराइट को लेकर, उसके बारे में हम यहाँ पर अच्छे से चर्चा करेंगे। ये वीडियो बनाने का जो पर्पस है दोनों रूप से सामान्य जानकारी भी है, इसके अलावा जो MPPSC, upsc और स्टेट पीसीएस जो होता है उसमें बौद्धिक संपदा अधिकार बकायदा पेपर नंबर 3 के सिलेबस में दे रखा है, तो इसको दोनों तरफ से हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए और वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। चलिए तो बढ़ते हैं हम आगे और यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, उसके तहत आपको समझ में आएगा बौद्धिक संपदा क्या है। मान लेते हैं कि कोई कंपनी है जो बहुत सारी रिसर्च और डेवलपमेंट के थ्रू एक अच्छा सा वैक्सीन बनाती है और ये उस बीमारी का वैक्सीन बना रही है जिसका अभी तक किसी ने नहीं खोजा है। इस कंपनी ने उसके लिए बहुत सारा पैसा खर्च लगाया, सब कुछ किया है और इसने अपना वैक्सीन बना लिया है। लेकिन मान लेते हैं कि सेम ऐसा वैक्सीन या इसका जो फॉर्मूला है चोरी कर कर कोई दूसरी कंपनी भी वैक्सीन बना लेती है और ये उसका प्रोडक्शन ज़्यादा कर लेती है। और होता ये है कि इस कंपनी ने जितना भी पैसा सब कुछ खर्च किया, इसकी सारी नकल कॉपी इसने कंपनी ने कर ली और फिर मार्केट में उसे बेचना शुरू कर दिया। अब जितना पैसों का लाभ इस कंपनी को मिलना चाहिए था, ये छोटी कंपनी थी, ये बड़ी कंपनी थी, इसके प्रोडक्ट ज़्यादा बिके और बहुत सारा पैसा इसको मिला। कुल मिला के मेहनत इस कंपनी की लगी, इसने अपनी बुद्धि से संपदा सृजित की, यानी कि जो एक तरीके से निर्माण किया किसी चीज का, इसकी खुद की बुद्धि लगी, पैसा भी इसका लगा, लेकिन फायदा इसको मिला। यानी कि और मैं एग्जांपल दूं तो मान लेते हैं आप कोई कहानी लिखते हैं या कोई आप नया गाना बनाते हैं और हो सकता है कि वो गाना या जो आपने कहानी लिखी है वो आपसे कोई चोरी कर लेता है, उसका उपयोग कोई दूसरा करता है और उससे सारा जो भी पैसा है वो सारा वो बनाना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर अब हम सरल शब्दों में समझे, यानी कि किसी की बुद्धि से अगर कोई संपत्ति निर्मित होती है तो उस पर अधिकार किसका होगा, इसी को लेकर पूरा का पूरा क्या बना हुआ है, बौद्धिक संपदा अधिकार। अब इसको लेकर क्या रूल से है, क्या रेगुलेशन है, डब्ल्यूटीओ की जो संधियां है वो क्या कहती हैं, भारत सरकार इसके तहत क्या कहता है, इसको जानेंगे हम वीडियो में विस्तार से। पहले हम देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन। तो बौद्धिक संपदा अधिकार व्यक्तियों को अनेक बौद्धिक सृजन के परिप्रेक्ष्य में दिए जाने वाला अनन्य अधिकार है। और बौद्धिक संपदा अधिकार के अंतर्गत ऐसा समझा जाता है कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी प्रकार का बौद्धिक सृजन किया है तो तब उस पर अधिकार किसका होना चाहिए, उसी व्यक्ति का होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल चाहे उसने कोई रिसर्च करी हो, चाहे कोई आविष्कार किया हो, कोई साहित्य कृति की रचना की हो, बहुत सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर उस व्यक्ति की बुद्धि का कोई और उपयोग ना करे, उसी को लेकर हम इस वीडियो में पूरा जानेंगे।
अब बौद्धिक संपदा अधिकार को दो भागों में बांटा गया है, यानी कि उस पर जो अधिकार है उसी व्यक्ति का रहेगा, लेकिन इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला तो कॉपीराइट और दूसरा औद्योगिक संपदा अधिकार। अब हम देखेंगे कि कॉपीराइट में कौन कौन सी चीजें आती है। तो इसमें आपने कोई साहित्यिक कृति निर्मित करी हो या कोई पुस्तक के लिए लेखन का कार्य किया हो या आपने कोई सॉन्ग बनाया हो, गाया हो, कोई पेंटिंग हो, मूर्ति कला, computer program, films, script write, बहुत सारी चीजें हैं। उसका जो भी चीजें हैं उसको आपको क्या करवाना पड़ता है, कॉपीराइट। अगर आप उस चीज का कॉपीराइट करवा लेते हैं जो एक दस वर्ष के लिए होता है अमूमन, तो उसके बाद में आपकी लिखी हुई कृति जो भी आपने बनाया है, आपकी बुद्धि से जो निर्मित हुआ है, उसका उपयोग कोई और नहीं कर सकता बिना आपकी अनुमति के। अगर वो करना चाहे तो आपकी अनुमति से कर सकता है, बदले में आप इसके लिए राशि भी ले सकते हैं। कितने समय के लिए करेंगे, कितनी राशि लेंगे, सब आपके ऊपर निर्भर करता है। हालांकि ये है कि जो अगर फिल्म निर्माता की बात करें तो उसकी मृत्यु के न्यूनतम पचास वर्ष तक कॉपीराइट द्वारा उसे संरक्षित किया जा सकता है। इसकी हम बात करते हैं, या अमूमन आपने साउथ की जो मूवी देखी होगी उसका अधिकतर आपको बॉलीवुड मूवी में मिल जाता है, बहुत सारे एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर अक्सर सभी जितने भी मूवी होती है सबका कॉपीराइट होता है, उसी का पेमेंट करके ही बॉलीवुड के डायरेक्टर उस फिल्म को बनाते हैं। तो बहुत सारी चीजें आती है कॉपीराइट में। अब पूरा इंडस्ट्रियल का अलग कर रखा है औद्योगिक संपदा, जिसके अंतर्गत आता है trademark, जो किसी भी कंपनी का लोगो होता है, चिन्ह होता है, सिंबल होता है, जो अलग होता है। इसके अलावा जीआई टैग की हम बात कर लें और कोई औद्योगिक आविष्कार हो, इनको patent के थ्रू सुरक्षित रखा जाता है। तो मोस्टली इनको दो भागों में यहाँ पर बांट रखा है। अब हम आगे चर्चा कर लेते हैं कि जो डब्ल्यूटीओ की ट्रिप संधि क्या है, वो क्या कहती है, और उसने ये जितनी भी जो भी आप बुद्धि की चीजें सृजित कर रहे हैं, बौद्धिक संपत्ति बना रहे हैं, उनको सात प्रकार से सुरक्षित किया जा सकता है। एक चीज याद रखिएगा कि ये जितना भी सुरक्षित करना होता है, ये आप किसी भी देश की सरकार के अपने रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। हालांकि डब्ल्यूटीओ की जो ट्रिप संधि है वो वैश्विक लेवल पर काम करती है और उसी को देखकर बाकी देशों ने अपने यहाँ पर कानून बनाया है। अब सबसे पहले बात करते हैं trademark की। तो trademark क्या होते हैं? तो ये किसी भी कंपनी या उसकी व्यावसायिक पहचान को दर्शाने वाले लोगो होते हैं या फिगर होते हैं, और किसी व्यक्ति द्वारा, संस्था द्वारा इन्हें पंजीकृत कर दिया जाए तो कोई भी इसका दुरुपयोग नहीं कर सकता है और दस वर्ष तक के लिए दिए जाते हैं, इसका नवीनीकरण भी हो सकता है। जैसे कि आप सिंबल देख रहे होंगे, टाटा, महिंद्रा, आयशर, टीवीएस, बजाज, इन सब के अपने एक सिंबल होते हैं और ये सिंबल इस कंपनी के अलावा कोई और कंपनी नहीं कर सकती है, क्योंकि इन सभी के अपने कॉपीराइट है। ये याद रखिएगा कि जब कभी ऐसा होता है तो अक्सर जो मामला होता है वो कोर्ट में जाता है, और अगर पहली वाली कंपनी के पास में कॉपीराइट है तो दूसरी कंपनी को उसको बहुत सारा हर्जाना या जुर्माना देना पड़ सकता है। इसलिए सभी कंपनियां अमूमन जब भी कोई चीज बनाती है या लोगो वगैरह की बात करें तो वो उसका trademark के थ्रू में क्या करवाती है, पंजीकृत जरूर करवाती है।
दूसरी बात करते हैं हम डिजाइन की, तो कोई भी औद्योगिक वस्तु होती, सबकी अपनी डिजाइन होती है, उसके लिए भी उन्हें एक तरीके से कॉपीराइट ही करवाना होता है। और ये अधिकतर कितने का होता है, दस वर्ष का। अब ये मत सोचिएगा कि दस वर्ष लास्ट होता है, इसके बाद में सबका नवीनीकरण किया जा सकता है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जैसे कि जो एप्पल का मोबाइल है उसमें तीन कैमरे वाला भी आपको नया देखने को मिला होगा, ये इसकी डिजाइन है। हालांकि तीन कैमरे वाला मोबाइल और भी आपको मिल जाएंगे सैमसंग में, हुआवे में, लेकिन सबका तरीका जो है कैमरे देने का अलग है। इसके तरीकों का उपयोग या ये जो डिजाइन है सेम दूसरा कोई कंपनी नहीं कर सकती, क्योंकि इन्होंने डिजाइन के तहत इसका अपना पंजीकृत करवा रखा है, पंजीकरण करवा रखा है, तो डिजाइन के तहत ये होता है। या मैं आपको और एग्जांपल दूं, जैसे कि कार जो होती है, कार का डिजाइन होता है, वो बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर उसका पंजीकरण है तो कोई भी कंपनी सेम मॉडल उसके तहत नहीं बना सकती। अगर ऐसा करती है तो उसके रूप में उसमें बहुत सारा हर्जाना यहाँ पर देना पड़ सकता है। तीसरा आता है आईसी या जो आईसी चिप होती है, इंटीग्रेटेड सर्किट। ये भी अगर कोई कंपनी नई आईसी चिप बनाती है और वो इसको लेकर आती है, तो अगर वो भी चाहे तो इसे क्या करवाएगी, पंजीकृत करवाएगी। और हर आईसी चिप का मैप क्या होता है, सबसे अलग अलग होता है, इसलिए ताकि कोई दूसरा उसका दुरुपयोग ना कर सके। जैसे कि इंटेल का आपने अक्सर नाम सुना होगा, जो लैपटॉप में आपको देखने को मिल जाती है, तो इसका भी अपना क्या करवाना होता है, पंजीकृत होता है। अगर बात करें हम कॉपीराइट, तो इसके तहत सर्वाधिक जो चीजें हैं वो शामिल होती हैं, जिसमें साहित्य, कला, संगीत या बहुत सारे जो नए नए विचार के रूप में बनते हैं, इनोवेटर इनोवेशन की मैं बात कर रहा हूँ, या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, वेब डिजाइनिंग आदि को भी कॉपीराइट के अंतर्गत सुरक्षित रखा जाता है। मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ। जैसे कि ये एनसीईआरटी की बुक है और यहाँ पर आपको कॉपीराइट का सिंबल मिलेगा छोटा सा, और आगे लिखा है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद 2007, यानी कि एनसीईआरटी ने 2007 में इसका कॉपीराइट करवा रखा है। इसमें जितना भी डेटा है उस डेटा को कोई दूसरी बुक के रूप में छाप नहीं सकता है, क्योंकि ये इन्होंने अपनी बुद्धि सृजित किया है, इसलिए इन्होंने इसका क्या करवा लिया है, कॉपीराइट। और यहाँ पर साफ लिखा है सर्वाधिकार सुरक्षित। इसके अलावा और एग्जाम्पल देखें तो जैसे कि वेब डेवलपिंग की बात करूं मैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की, तो ये pscadda की ऑफिशियल साइट है, वहां पर भी आपको मिलेगा यहाँ कॉपीराइट ऑल राइट रिजर्व 2016, यानी कि 2016 में हमने जो psc adda है उसका क्या करवा रखा है, कॉपीराइट करवा रखा है। ऐसा बहुत सारी हर चैनल हर साइट पे आपको ये कॉपीराइट वाला सिंबल जरूर मिलेगा। इसके अलावा हम बात करें, अगर चाहे आप कोई संगीत भी करते हैं, लिखते हैं या गाते हैं, उसके लिए भी आप क्या सुरक्षित रखेंगे उसका कॉपीराइट। तो कॉपीराइट में कौन कौन सी चीजें आती है वो आप जरूर याद रखिएगा। पीसीएस के पेपर में पर्टिकुलर ये भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं।
लेकिन एक एक्सेप्शन देखने को मिलता है अपवाद स्वरूप, वो है कि रामेश्वरी फोटो स्टेट जो एक केस हुआ था उसमें दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा था कि यूनिवर्सिटी शिक्षा क्रम में पाठ्यक्रम से जुड़ी किताबों, रिसर्च आदि किसी जनरल के लेख की फोटो स्टेट कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं है। यानी कि जो भी सरकारी बुक्स की मैं बात कर रहा हूँ, जहां पर अगर रिसर्च की कोई चीज निकल कर आ रही है वहां पर इसका कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। तो ये रामेश्वरी फोटो स्टेट को आप याद रखिएगा, ये निर्णय को भी आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं पांचवें नंबर की, ट्रेड सीक्रेट। अब इसको बारे में बता देता हूं। तो इसके माध्यम से वाणिज्यिक महत्व वाली सूचनाओं को सुरक्षित किया जाता है। इन सूचनाओं का संबंध किसी रासायनिक सूत्र, यौगिक, ग्राहकों की सूची, आंकड़े आदि से हो सकता है। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ, कोका कोला जो है वो कोल्ड ड्रिंक के मामले में नंबर वन पर आता है। अब कोका कोला बनता कैसे है, इसका अपना क्या एक ट्रेड सीक्रेट है। या किसी भी चीज़ की मैं बात करूँ, कोई भी कंपनी जो अपना एक प्रोडक्ट बनाती है, मार्केट में बहुत बिकता है, उसका सबका अपना क्या होता है, ट्रेड सीक्रेट होता है। क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है कि नकल करके ट्रेड सीक्रेट के तहत कोई बना लेता है, फिर वहां पर अगर कोई इसका दुरुपयोग करे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। या चाहे किसी भोजन की रेसिपी हो, चाहे आप कोई एक ट्रक बनाने का आपका तरीका हो, कुछ भी चीज़ें हो सकती है, या हो सकता है कि आपका जो डेटा हो, सारी चीज़ें रहस्य के रूप में होती हैं, इन्हें हम कहते हैं ट्रेड सीक्रेट। लेकिन इसमें संभावना है कि कुछ फेरबदल के साथ अगर कोई उपयोग कर ले तो इसमें फिर आप ट्रेड सीक्रेट के तहत यहाँ पर उस पर आरोप नहीं लगा सकते हैं। बात करते हैं आगे हम जीआई टैग की। तो यह किसी भौगोलिक नाम या किसी भूगोल की ओर संकेत करने वाले नाम होते जो किसी वस्तु की विशेषता को प्रदर्शित करता है। जीआई टैग के बारे में आपको पता भी होगा, जैसे कि मैं बात करूं कड़कनाथ मुर्गा जो है ये मध्य प्रदेश में पर्टिकुलर झाबुआ में पाया जाता है, तो ये झाबुआ के इलाके में ही पाया जाता है, वहाँ का जीआई टैग है। अब इसके अलावा पूरे भारत में ये कहीं नहीं मिलता है। या आपने जो पंजाबी सॉरी पश्चिम बंगाल का आपने रसगुल्ला का नाम सुना होगा, उसको भी जीआई टैग मिला था। यानी कि ये कि एक तरीके से जो रसगुल्ला है, इसकी बात करें हम पश्चिम बंगाली, तो उस पर उसी का अधिकार है। ऐसे भारत में बहुत सारी चीज़ों को जीआई टैग मिला हुआ है, जैसे चंदेरी की साड़ी है या जो महेश्वर की साड़ी है, वहाँ की जो साड़ियाँ हैं वो कहीं और पर नहीं बन सकती, वहीं पर बन सकती हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं patent, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसके माध्यम से उद्योग या भौतिक प्रयोग वाली नई वस्तुओं से जुड़े वाणिज्यिक अधिकारों को सुरक्षित किया जाता है या 20 वर्ष के लिए दिया जाता है। जैसे कि आप कोई भी नया आविष्कार करते हैं, मैं फॉर एग्जाम्पल बताता हूँ कि जो ग्राहम बेल ने अगर टेलीफोन का निर्माण किया है तो उनको इसका क्या करवाना पड़ा, patent करवाना पड़ा, तभी जाके ये उनके नाम पर हुआ है। अगर ऐसा हम सोच लेते कि टेलीफोन उन्होंने बनाया हो या फिर बाद में इसका किसी और के द्वारा बना लिया जाए, इनकी चीज़ें चुरा ली जाए, तो फिर वो patent इनके नाम पर नहीं रहेगा कि कोई दूसरा और भी बना सकता है। जैसे कि आपको पता होगा बोधायन प्रमेय और पाइथागोरस प्रमेय एक ही है, लेकिन नाम पाइथागोरस प्रमेय का इसलिए चलता है क्योंकि उन शख्स ने patent करवा रखा है। या मैं भारतीय इतिहास की बात करूँ तो भारतीय इतिहास में जो कणाद है या जो भास्कराचार्य, बहुत सारे लोगों ने ये चीजें पहले खोद ली थी। परमाणुवाद की मैं बात करूँ, लेकिन बाद में जो पश्चिम के जो वैज्ञानिक हुए उन्होंने सब पर patent करवा रखा है। चाहे न्यूटन के तीनों नियम हो तो उन्होंने उस पर patent करवा रखा हो, चाहे हम किसी की भी बात करें तो जितने भी आविष्कार होते हैं, चाहे वॉशिंग मशीन हो चाहे एसी हो, किसी व्यक्ति ने अगर उसको पहली बार बनाया है तो patent जरूर करवाता है। जैसे कि डायनामाइट जो है उस पर patent किसका है? अल्फ्रेड नोबल का। हालांकि ये कितने वर्ष तक होता है इसको बाद में रिन्यू भी कराया जा सकता है। हाँ, अगर एक बार patent समाप्त हो जाए तो उसके बाद इसको कोई भी बना सकता है। तो हालांकि टेलीफोन का अब तो कोई patent रहा नहीं। हाँ, ये है कि इसके आविष्कारकर्ता कौन थे, तो ग्राहम बेल थे। तो यहाँ पर सात प्रकार की जो चीजें हैं, आशा करता हूँ आपको अच्छे समझ में आए होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरी संधि ट्रिम्स के बारे में, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर। हालांकि इसका बौद्धिक संपदा से बहुत कम ही लेना देना है, लेकिन सिलेबस में ट्रिम्स एंड ट्रिम्स है तो उसी के आधार पर मैं लगे हाथ इसे भी समझा ही देता हूँ। इसका फुल फॉर्म होता है ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स। इसका जो मेन मोटो है वो है व्यापार से संबंधित। इसको हम पढ़ लेते हैं। जो केवल वस्तुओं के व्यापार संबंधी निवेश उपाय पर लागू होते हैं, यह क्षीण मतलब कमजोर समझौता है और यह विदेशी निवेश की बाधाओं को दूर करने की व्यवस्था करता है जो स्वतंत्र व्यापार में व्यापार में बाधा बनाती है, उत्पादन की शर्तों को प्रभावित करती है तथा लागतों और कीमतों को प्रभावित करती है। कुल मिलाकर ये कि अगर कोई भी विदेशी कंपनी किसी दूसरे देश में निवेश करती है तो उसके निवेश को सरल बनाना। मान लेते हैं कि जैसे कि आ, मैं बात करूं अमेजन कंपनी जो है, अमेरिकन कंपनी भारत में आज बहुत फेमस हो गई। जब भारत में आई है तो भारत सरकार जो है उसके साथ वैसा ही बिहेवियर करे जो भारत की कंपनियां देश में व्यापार करती, सेम उसी तरीके से। तो डब्ल्यूटीओ के अधीन ही आती ट्रिम्स की संधि और इसमें भारत इसका सदस्य है। अगर इसको हम संक्षेप में समझें तो ट्रिम्स के अंतर्गत विदेशी निवेशकों को विश्व में किसी भी स्थान पर तथा किसी भी आर्थिक गतिविधि में निवेश का अवसर देती है। इसके अतिरिक्त समझौता सुनिश्चित करता है कि सभी इकाइयां वह देशी हो अथवा विदेशी हो एक समान समझी जाएगी तथा नियमों और नीतियों के संदर्भ में किसी से कोई भेदभाव नहीं होगा। कुल मिलाकर यहाँ पर यह है कि जो एक तरीके से एफडीआई होता है, विदेशी निवेश होता है, उसको सरल बनाने के रूप में लेकर है। हालांकि इसमें जो किसी देश की सरकार है वो अपना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन इस पे लागू कर सकते हैं। तो जो एक ट्रिम संधि थी ये आपके एग्जाम पॉइंट व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप यहीं से इसका डेटा याद रख सकते हैं। हालांकि इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल में करवा दूंगा। अब बढ़ते हैं हम लास्ट इसकी बात कर लेते हैं, डब्ल्यू I P O, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, और यही जो है वैश्विक रूप में बौद्धिक संपदा जो है उसको बढ़ावा देता है। तो ये यूएनओ के अधीन आती हैं और उसकी जो सत्रह विशिष्ट एजेंसियां हैं उसी में से एक है और 1967 में इसका गठन हुआ और इसका प्रमुख काम है।
बौद्धिक संपदा संरक्षण को प्रोत्साहित करना। इसका मुख्यालय जेनेवा में है और भारत भी इसका क्या है, सक्रिय सदस्य है। तो दोस्तों यहाँ पर आज इस पूरे वीडियो में हमने समझा बौद्धिक संपदा अधिकार क्या होता है, उन्हें किस प्रकार संरक्षित करते हैं, मतलब सात प्रकार से। और उसके अलावा ट्रिप्स एंड ट्रिम्स से हमने समझा और डब्ल्यू I P O के बारे में हमने समझा यहाँ। तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक तरीके से बहुत अच्छे तरीके से समझा है। आप यहाँ पर इस डेटा को मेंस की आंसर राइटिंग के लिए यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसको लाइक कमेंट और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और आपको टेलीग्राम जो ग्रुप है हमारा psc adda इस नाम से मिल जाएगा, वहां पर इन सभी वीडियो के आपको जो पीडीएफ है वो अवेलेबल हो जाएंगे। तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।